आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारे पास एक क्वेश्चन है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है। इसमें हमें equipotential surface के रिगार्डिंग इनकरेक्ट स्टेटमेंट को फाइंड आउट करना है। हमारे ऑप्शंस जो गिवन है उसमें से पहला स्टेटमेंट क्या कहता है, the potential difference between two points on the surface is zero. मतलब जो ये equipotential surface होता है इस पे क्या होता है कि पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन दो, दो पॉइंट के बीच में जीरो होता है, ये हमें पूछा जा रहा है। देखो equipotential surface का मतलब ही होता है equipotential surface, ठीक है। इसका मतलब ही होता है कि अगर ये पूरे सरफेस है, सपोज करते हैं एक हम लोग एग्जांपल लेते हैं, सपोज करते हैं ये क्या है, equipotential surface है। ये अगर equipotential surface तो इसके हर एक पॉइंट पे कहीं भी चले जाएंगे पोटेंशियल सेम होगा। यहाँ भी पोटेंशियल V, यहाँ भी V, यहाँ भी V, हर पॉइंट पे पोटेंशियल क्या होगा, सेम ही होगा। तो जब पोटेंशियल सेम होगा तो पोटेंशियल डिफरेंस कैसे आएगा, ठीक है। अगर यहाँ पाँच वोल्ट है तो यहाँ भी पाँच वोल्ट है, यहाँ भी पाँच वोल्ट है, हर जगह पाँच पाँच वोल्ट है, तो पोटेंशियल डिफरेंस तो आएगा ही नहीं। तो पोटेंशियल डिफरेंस कितनी आएगी, हमेशा जीरो आएगा, ठीक है। ये equipotential surface का डेफिनेशन ही है। दूसरा स्टेटमेंट क्या कहता है, the direction of electric intensity, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की बात कर रहा है, is perpendicular to the surface at every point. हाँ, इसके बारे में देख सकते हो कि E dot D R equals to क्या होता है, माइनस ऑफ डी वी, ठीक है। और अगर equipotential surface में क्या होता है, डी वी की वैल्यू जीरो हो जाती है क्योंकि चेंज इन पोटेंशियल जीरो होता है। तो ये हो जाएगा E D R cos theta equals to zero, ठीक है। अब डी आर या तो फिर इसे आप आर भी बोल सकते हो। तो डी आर क्या होता है, डायरेक्शन। जैसे कि मान लो इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड है, अब इस पॉइंट से इधर देखना है या इधर देखना है, ठीक है। अगर इधर देखेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ये है और इधर डी आर ले रहे हैं हम अलोंग दिस सरफेस, तो ये 90 डिग्री हो जाएगा और 90 डिग्री हो जाएगा तभी ये जीरो होगा, ठीक है। तो ये होता है डी आर। तो अगर हम इस यहाँ पे इलेक्ट डी वी जीरो होता है और अगर इस रिलेशन को हम सही करना चाहते हैं तो हमारे पास कॉस थीटा की वैल्यू जीरो होनी चाहिए। अब कॉस थीटा की वैल्यू जीरो कब होगी, जब 90 होगा। तो इससे हमें क्या पता चलता है डी आर क्या है, ये किस है जिस डायरेक्शन में हम लेना चाहते हैं, जिस डायरेक्शन में हम पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड करना चाहते हैं उस डायरेक्शन की बात कर रहा है, ठीक है। तो ये हमेशा जो equipotential surface होगा तो ये डीवी की वैल्यू जीरो होगी। डीवी की वैल्यू जीरो होने के लिए थीटा 90 होना पड़ेगा, मतलब डी आर ई के 90 डिग्री होगा, D R along the equipotential surface हो जाएगा, तो मतलब ये परपेंडिकुलर आ जाएगा।
ठीक है, तो ऑप्शन टू हमारा करेक्ट हो गया, ऑप्शन वन भी करेक्ट हो गया। हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट ढूंढना है। No work is done in the moving of charge. अब सपोज करो यहाँ पे पोटेंशियल वी वन और यहाँ पोटेंशियल वी टू है, वी वन बराबर वी टू हो गया, equipotential surface है। तो वर्क डन अगर हम हमें पॉइंट वन से टू पे लेके जाना है कोई चार्ज क्यू को, तो क्या लिखेंगे, V one minus V two या V two minus V one लिखते हैं, और ये पूरा ही जीरो होगा क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस ही जीरो होता है, वर्क डन तो जीरो होगा ही होगा। तो स्टेटमेंट थ्री भी करेक्ट है हमारा। तो ये तीनों में से कोई करेक्ट मतलब हमारा ऑप्शन सही नहीं हो रहा है क्योंकि हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट ढूंढना है। लास्ट स्टेटमेंट क्या बोला है, the shape of the surface is always spherical. हाँ देखो यहाँ पे कोई पॉसिबल ऐसा ज़रूरी नहीं है कि शेप जो होगा वो हमेशा स्फेरिकल हो। जैसे मान के चलो अगर डाइपोल का एग्जांपल लेते हैं, माइनस क्यू चार्ज है प्लस क्यू चार्ज है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कैसी होती है, ऐसे होते हैं इस तरीके से, ठीक है, यहाँ से आपको प्लस से निकलते हैं माइनस पे आके टर्मिनेट होते हैं, कुछ इस टाइप से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आती है, ठीक है। तो जो यहाँ पे equipotential surface होता है वो कैसा होता है, equipotential surface कुछ इस टाइप का आता है, इसके परपेंडिकुलर होता है हर एक पॉइंट पे, ठीक है, इस तरीके का equipotential surface बनता है जो इसके परपेंडिकुलर होगा हमेशा, ठीक है। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि वो वो हमेशा स्फेरिकल, वो डिपेंड करता है कि ये चार्ज हमारा चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, ठीक है। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर फोर होगा ये करेक्ट होगा क्योंकि ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है, और हमें फाइंड वही करना है, ठीक है। तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर हो जाएगा। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होगी। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।